नमस्कार फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब के इस चैनल पर तो जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी को पता है आज है 26 दिसंबर तो आज से JVNNL मतलब की जैपुर विदूत वित्रन निगम लिमिटेड के हैलपर 2 के एक्जाम से वो स्टार्ट हो चुके है और यूटूब चैनल के जरी आपसे शेयर करेंगे तो फ्रेंड्स आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और आगे से ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि आगे जिन किसी का भी एक्जाम होने वाला है उनको में मदद मिल सके और पता लग सक में की कौन से पाट से कितने क्वेश्च्ट्ण आ रहे हैं और किस को तक आ रहे हैं इंदी के और उसके बाद English के देखें तो English के 15 से 20 साइस के 8 से 10 क्योंट और राज्स्तान जीके इंपोर्टेंट पॉर्शन है तडीके में से 30 कुश्चन आ रहे हैं थीज के लगबग कुश्चन आ बैस में दस से बंदोर के के लिए चार पंच कोतनुओ सभी नहीं जा सब्सक्राइए, मतलब देखने वाजाजी की हिंधी और राजस्तान जी है, इसमें से 60% exam आ रहे हैं, सिक्स्टी परसेंट ये दोनों पॉर्शन एक्जाम को कवर कर रहे हैं राष्टान जी के और हिंदी तो आप इस पर अपना ज्यादा फोकुस रखिए राष्टान जी के और इंदी पर अपना ज्यादा फोकुस रखिए उस पर ज्यादा करिए जिनके एक्जाम हो गए हैं उन साइन्स के 8 से 10 कुष्चन आ रहे हैं और मैस्स के 10 से 15 तो बाकि आपने देखते हैं कि कोई जैसे 18 कुष्चन अपने को मिले हैं जो फिल्फ फिर्षिफट के बच्चों के Exam से वहां से मिले हैं तो वो Share किये हैं देखते हैं देखे Friends पहले लाशनर जी के explicar के Question था Rajasthan के कौन से जिले की सीमी अर्याना से नहीं लगती तो Option के साथ से कौन से जिले की सीमी अर्याना से नहीं लगती गंगंगर जैपूर का निर्मान कब गुआ था 18 नमबर 17-27 को आगे क्वेश्चन है उपरमाल का पठार कहां पर है चितोडगट से बीलवाड़ा के इंदर और इंदी के क्वेश्चन पूचे गे थे तारा का प्रायवाची पूचा गया था जो पहले जन्मा हो के लिए एक शब्द पूचा गया था आंके फिरना लुको उक्तिकार्थ है यह सब इंदी में पूचे गये थे आगे देखते हैं फ्रेंट्स इंग्लिश का इंग्लिश क अगे पिछे और इनको एक करम में निर्दायरित करनके लगाना था आगे साइन्स का कुष्चन है पानी की बूंद क्यों होती है तो इसी कुष्चन है फ्रेंट्स पानी की बूंद उत्ते है गोल किसके करन नेटिए प्रस्टल नाव्के करन राजस्तान दिवास कं मनाय जा इस तरह के questions आ रहे हैं बाकि जो आगे हमें को question मिलते हैं तो हम शाम तक आपको रात तक provide करने की कोशिश करेंगे बाकि आप को video provide करने का motto मेरा यही था कि आपको बताया जाए कि किस किस portion से कितने कितने question आ रहे हैं ताकि उस इसाब से आप अपनी study को आगे continue कर सकें और उसी साब से हम पढ़ सकें क्योंकि friends अपने सब को पता है कि आखरी दिनों में हम पूरा syllabus को तो नहीं पढ़ सकते लेकिन उसको कि वन लाइनर पढ़े जाए वन लाइनर राजस्तान के पढ़ेंगे और हिंदी हिंदी के 25 से क्वेश्चन आ रहे हैं मनलब हम किसी भी topic को नहीं पढ़ सकते details से नहीं पढ़ सकते उसके जा तो वन लाइनर पढ़ लो और जा फिर आपने नोट्स मुना रहे हैं तो उसकी चल्दी से रीडिंग हो जाएगी ठीक है फ्रेंड्स बाकि आप देख लेना आगे जो भी हमें questions और मिलते हैं तो शाम तक आपको provide करेंगे ठीक है thank you friends आपको अगर वीडियो चलगे तो आगे शेयर करना लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जूरू करीजी ठीक है फ्र